उत्तर प्रदेश में लगताव वर्ते कुरूना के मामले अब चुन्ता का कारण बनती जा रहे हैं पिशले 24 घंटे के भीतर राज्य में कुरूना के 2,038 नए केस मिलने से हरकम मच गया है इसमें लखनव में ही 288 नए मरीज सामने आए हैं और इसके अलावा 511 नौइड़ा में और गाज़िबाद में 255 कुरूना के नए मरीजों की पुष्टी हो गई है इसके साथ यहां सक्विय मामलों की संख्या बढ़कर 5,158 हो चुकी है हाला कि महामारी में अब तक कुल 16 लाग से जादा लोग ठीक भी होच चुके हैं इससे एक के चलते सूबे में दसवी क्लास तक के सभी स्कूल 16 जनवरी तक बंद करने के आदेश भी जारी कर दिये गए हैं योकी आदितनात ने कोविट के बढ़ते मामलों कुले कर स्कूलों को बंद करने के निर्देश दे दिये हैं यूपी में दसवी तक के सभी स्कूल 16 जनवरी 12 बाइस तक बंद करने का फैसल लिया है सीम के फैसले के बाद ग्रह विभात के आदेशों में कहा गया है कि उत्रदेश में दसवी क्लास तक के सभी स्कूलों में 16 जनवरी तक अफकाश खोशित किया जाया और 11 बारवी के बच्चों को केवल टीका करन के लिए ही स्कूल बुलाया जाया टीका करन के अगले दिन इन बच्चों को चुट्टी दी जाए और ऐसे में 11 बारवी के विद्यार्तियों की कक्षाएं ओनलाइन माध्यम से ही संचालित की जाएगे यानि कि अवत्तप्रदेश में भी कुरुना का संक्रमन जिस तरहास और तेजी के साथ बढ़ता जा रहा है उसको देखते हुए कि पैसा लिया गया है कि अवत्तप्रदेश में भी स्कूलों को बंद रखा जाएगा